साथियों नमस्कार, स्वागत है हमारे चैनल Easy Study Pharmacy, जहां आपको दवाइयों की संपूर्ण जानकारी मिलती है। साथियों आज हम आपके बीच डिस्कस करेंगे Walamycin Suspension. साथियों जो इसका कंपोजिशन है, जैसे Colistin Sulphate oral Suspension, जो कि 12.5 एम जी 5 एम एल में होता है। साथियों ये Walamycin Suspension जो है एंटीबायोटिक है, ये एंटी डायरियल है, ये पीडियाट्रिक यूज ओनली है। साथियों इसकी जो कंपनी है ये वायलस, वायलस फार्मास्यूटिकल कंपनी का ये प्रोडक्ट है। साथियों साथियों शेड्यूल एच की है, ये पीडियाट्रिक डॉक्टर या फिजिशियन के प्रिस्क्रिप्शन से ही दवा मिलती है। साथियों ये मार्केट में सभी जगह अवेलेबल है, सभी मेडिकल स्टोर पे आसानी से मिल जाएगी। साथियों जो इसकी एमआरपी है साथियों ये forty seven rupees twenty five पैसा है। साथियों जब भी परचेज करें इसकी जो है एक्सपायरी ज़रूर चेक कर लें। साथियों जब इसको परचेज करते हैं तो इसके साथ जो है साथियों ये पाउडर फॉर्म में जो है ये क्या कहते हैं कांच की शीशी में वेलामाइसिन होता है, Colistin Sulphate, और इसके साथ ये वाटर फॉर इंजेक्शन होता है। ये इसमें जो है इस मार्क तक ऐड करके और सेक करते हैं और उसके बाद जो है बच्चे को डॉक्टर के हिसाब से डोज देते हैं। तो साथियों सबसे पहले डिस्कस करेंगे वेलामाइसिन एंटीबायोटिक है क्या, डिस्क्रिप्शन की बात करेंगे, साथ ही साथ इसके हम इंपॉर्टेंट यूजेस की बात करेंगे, साइड इफेक्ट की बात करेंगे and how to work Walamycin, और ये वेलामाइसिन वर्क कैसे करता है बच्चे के शरीर में जाके, और इंट्रैक्शन की बात करेंगे साथियों, कंट्रा इंडिकेशन की, प्रिकॉशन एंड डोजेस की बात करेंगे। तो साथियों सबसे पहले जानेंगे वेलामाइसिन है क्या। साथियों जो वेलामाइसिन है सस्पेंशन है, is an antibiotic है, जैसा कि अभी बताया, that fights bacteria, और ये बैक्टीरिया जो है उसके अगेंस्ट जो है क्या कहते हैं वर्क करता है। It is use to treat certain type of serious bacterial infection of the stomach. साथियों स्टमक में सीरियस बैक्टीरियल इन्फेक्शन हो जाता है, ऐसे केस में क्या होता है कोलिस्टीन ओरल सस्पेंशन, कहने का मतलब है वेलामाइसिन प्रिस्क्राइब किया जाता है। स्टमक में हो जाता है बैक्टीरियल इन्फेक्शन सीवियर, या इंटेस्टाइन में हो जाता है, और जब दूसरी एंटीबायोटिक रिस्पॉन्ड नहीं करती हैं, कहने का मतलब which are not responding to the other antibiotics, जब दूसरी एंटीबायोटिक रिस्पांस नहीं की जाती हैं करती हैं तो ऐसे केस में Walamycin colistin sulphate oral suspension देते हैं। साथियों it works by killing the bacteria that cause the problem, और ये क्या करता है बैक्टीरिया को जो है मार देता है, उसकी सेल वाल को ब्रेक कर देता है और उससे बैक्टीरिया डैमेज हो जाता है, मर जाता है। तो साथियों ये तो डिस्क्रिप्शन की बात हो गई साथियों, साथ ही साथ इसके इंपॉर्टेंट यूज की बात करेंगे साथियों, जैसा कि अभी डिस्क्रिप्शन में बताया है कि साथियों ये सीवियर बैक्टीरियल इन्फेक्शन में उपयोग करने वाली दवा है, जैसे कि स्टमक में इन्फेक्शन है, इंटेस्टाइन में इन्फेक्शन है साथियों, उसमें इस्तेमाल किया जाता है। साथ ही साथ क्या होता है डाइजेस्टिव ट्रैक्ट इन्फेक्शन होता है, उसमें भी इसका जो है उपयोग किया जाता है। साथियों साथियों एक ही और चीज़ मैं बताऊंगा, जब दूसरी एंटीबायोटिक वर्क नहीं करती हैं ऐसे केस में क्या होता है कि Colistin Sulphate Walamycin एंटीबायोटिक का इस्तेमाल किया जाता है। साथियों ये बच्चों के लूज मोशन में इस्तेमाल करने की दवा है। बच्चों को बहुत लूज मोशन हो रहा है, डायरिया हो गया है और लूज मोशन नहीं रुक रहा है, ऐसे केस में जो है Walamycin Suspension का उपयोग किया जाता है। साथियों इसके बहुत से हिडन जो है यूजेस हैं। बहुत बार तो ये जो है क्या होता है कि सर्दी के मौसम क्या होता है, सर्दी लग जाती है, दस्त आते रहते हैं, जुकाम भी हो जाता है, लैट्रीन भी आने लगती है और खांसी आती है। ऐसे केस में क्या होता है Walamycin एंटीबायोटिक का इस्तेमाल किया जाता है। साथियों इसका एक हिडन जो है क्या कहते हैं यूज बताऊंगा। साथियों जो बच्चे होते हैं कि जैसे एक साल से लेके पाँच साल के बच्चे जैसे गर्ल्स होती हैं, और उनको क्या होता है कि छोटे बच्चे हैं, पानी में खेलते वक्त या नहाते वक्त किसी रीजन से या गीले कपड़े पहने रहते हैं जैसे, और बच्चे खेलते रहते हैं, नहीं पेरेंट्स जो है ध्यान दे रहे हैं या इस तरह से घरों में जो है देर तक नहा रहे हैं, ऐसे केस में क्या होता है साथियों उनको जो है यूटीआई इन्फेक्शन हो जाता है। यूटीआई इन्फेक्शन में अगर आप Walamycin Colistin Sulphate oral suspension देंगे उनको, और जो है साथ में अगर इसके जो है एल्कासाल देंगे तो तुरंत उसको जो है बच्चे को फ़ायदा मिलेगा। साथियों ये तो यूजेस की बात हो गई थी, इसके साइड इफ़ेक्ट की बात करेंगे तो साथियों इसके इस्तेमाल से जैसे बच्चे में नोजिया और डायरिया हो जाता है, हालांकि एंटी डायरियल है लेकिन अगर किसी और कारणवश देते हैं तो उसमें लूज मोशन के भी चांस हैं, और ये वोमिटिंग होने लगता है, सर में दर्द हो जाता है और स्किन के रैशेस पड़ जाते हैं छोटे बच्चे को। तो इस तरह के ये इसके साइड इफ़ेक्ट हैं। साथियों how Walamycin oral suspension work, और ये जो है बॉडी में वर्क कैसे करता है। Walamycin suspension is an antibiotic. साथियों जैसा कि अभी आपको बताया था, it kills bacteria by destroying the bacterial cell membrane. साथियों ये बैक्टीरिया के सेल मेम्ब्रेन को डिस्ट्रॉय कर देता है और उससे बैक्टीरिया मर जाता है और ख़त्म हो जाता है। तो इसीलिए जो है बैक्टीरियोस्टेटिक कह सकते हैं, और ये बैक्टीरिया के मतलब किल करने में, बैक्टीरियल इन्फेक्शन में, सीवियर बैक्टीरियल इन्फेक्शन में जो है बहुत ही अच्छी उपयोग करने वाली एंटीबायोटिक है। साथियों इंट्रैक्शन की बात करेंगे तो Walamycin का बहुत सी दवाइयों के साथ इंट्रैक्शन है, जैसे कि छोटे बच्चे को जब भी आप डॉक्टर या फार्मासिस्ट के पास ले जाते हैं इलाज के लिए तो आप तुरंत बताइए कि किस किस दवाई को आपने दिया, कोई नुकसान किया या हाइपर सेंसिटिव है या कोई पहले से बीमारी है। जैसे कि वेनकोमाइसिन अगर चल रहा है या लीवर कॉलरा वैक्सीन अगर बच्चे को लग रही है दैट टाइम, या स्ट्रेप्टोमाइसिन एंटीबायोटिक का उपयोग हो रहा है, या फिर बच्चे को कोलाइटिस है, ऐसे केस में क्या है कि इंट्रैक्शन होने के ज़्यादा चांस होते हैं, तो Walamycin दवाई का सेवन नहीं किया जाता है। साथियों कंट्रा इंडिकेशन की बात करेंगे, अगर आपने पहले कभी दिया है और बच्चा हाइपर सेंसिटिव है तो नहीं दें, अदरवाइज एनरोक्स anuria, A N U R I A, anuria साथियों ये होता है एब्सेंस ऑफ यूरिन, कहने का मतलब है एकदम पेशाब ही नहीं बच्चा कर रहा है, ऐसे केस में जो है इस दवाई का सेवन नहीं करते हैं। और पोरफायरिया, पोरफायरिया क्या होता है, बहुत रेयर केस में बच्चों को जो है एक तरह की बीमारी है, जैसे ब्लड की समस्याएं हो जाएंगी और क्या होगा कि उसको पेशाब नहीं होगी, शरीर में बहुत तरह के विकार हो जाएंगे। तो इस तरह की एक बीमारी होती है, उसमें इसको नहीं दिया जाता है। और माइस्थीनिया ग्रेविस में इसको जो है बच्चों को नहीं देते हैं। साथियों, प्रिकॉशन की बात करेंगे, अगर बच्चे को कैसी भी हिस्ट्री है, like any history of the hepatic और क्या कहते हैं रीनल इम्पार्टमेंट फंक्शन, कहने का मतलब लीवर और आ, मतलब किडनी के कोई डिसफंक्शन या कोई विकार है या ठीक नहीं है, उसमें इस दवाई का सेवन नहीं किया जाता है। साथियों, जैसा कि पहले बताया, ये कांच की शीशी में पाउडर फॉर्म में आता है और इसमें इस साथ में वाटर भी इसके साथ निकलता है, ये इस तरह का। और इसको डैमेज करके इसमें ऐड करके स्टिर करते हैं, सेक करते हैं, घुल जाती है, उसके बाद दवा देते हैं। साथियों, साथ ही साथ इसके इंपॉर्टेंट यूज डोजेस की बात करेंगे तो डॉक्टर इसको जो है वेट और एज के हिसाब से डोज को एडजस्ट करते हैं, अपडेट करते हैं। अदरवाइज़ ढाई से तीन साल का अगर बच्चा है तो मान के चलो उसको जो है पाँच एम एल सुबह शाम एंटीबायोटिक ये दिया जाएगा। तो साथियों, इसी के साथ विराम देंगे। किसी तरह की क्वेरी आप हमें जरूर कमेंट करें, साथ ही साथ हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। साथियों नमस्कार।